ये क्वेश्चन है, कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज से पहले वर्ष के अंत में छः सौ पचास रुपये और दूसरे वर्ष के अंत में छः सौ छिहत्तर रुपये हो जाती है तो वह धनराशि क्या है? तो इस तरह के क्वेश्चन दोस्तों हम ऐसे बना सकते हैं कि जो सबसे छो, जो छोटा अंक है, जो छोटा अंक है उसको ऊपर उसका हम स्क्वायर कर देंगे और जो बड़ा अंक है उसको हम नीचे छः सौ छिहत्तर। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो छः सौ पचास गुने छः सौ पचास बटे छः सौ छिहत्तर। अब इसे हम काटेंगे तो ये इसे काटेंगे हम तेरह से तेरह से तेरह पचे पैंसठ, यहाँ बच गया दो, तेरह दूनी छब्बीस। इसको काटेंगे तेरह पचे पैंसठ, यहाँ हो जाएगा पचास। अब इसे फिर काटेंगे तेरह चौ बावन, ऐसे काटेंगे तेरह पचे पैंसठ। अब इसे काटेंगे दो दूनी चार और इसे काटेंगे पच्चीस दूनी पचास। इसको काटेंगे फिर पचास को काटेंगे पच्चीस दूनी पचास, तो ये हो जाएगा कितना, पच्चीस गुने पच्चीस। तो पच्चीस गुने पच्चीस का स्क्वायर क्या होता है, पच्चीस गुने पच्चीस का स्क्वायर होता है छः सौ पच्चीस। तो ये हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा छः सौ पच्चीस रुपया। इस तरह के क्वेश्चन को, इस तरह के क्वेश्चन को हम ऐसे सॉल्व करेंगे। ये काफ़ी आसान तरीका है, बस कुछ नहीं करना है, जो सबसे छोटा अंक है उसको ऊपर उसका स्क्वायर और जो बड़ा अंक है उसको नीचे छः सौ छिहत्तर, उसका स्क्वायर नहीं करना है, सिर्फ ऊपर वाले जो छोटा अंक है उसका स्क्वायर करना है। ये तरीका है जो आपको काफ़ी पसंद आएगा।